आ, भारत की इस प्रेसिडेंसी का सबसे बड़ा टेक अवे शायद ये होगा कि अफ्रीकन यूनियन को G20 में शामिल किया जाएगा। किस तरह का रिस्पांस मिला है जब प्रधानमंत्री ने जो चिट्ठी लिखा था उसको?
देखिए, प्रधानमंत्री जी का जो नेतृत्व है, जिसको हम ग्लोबल लीडरशिप के रूप में आज पूरा विश्व मान रहा है, उसके पीछे उनके विचार और लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट वाली बात है। तो ये विचार उनके मन में कहीं ना कहीं चल रहा होगा और इसी कारण से उन्होंने ग्लोबल साउथ के जितने नेतृत्व है, यानी 120 128 देश उसमें शामिल हैं, उनकी आवाज़ कोई सुनने वाला ही नहीं था, कोई बोलने वाला नहीं था, क्योंकि जो G20 का ग्रुप है वो सबसे अधिक ताकतवर आर्थिक नीति के तरफ से सबसे ताकतवर ग्रुप है, जो पिचासी प्रतिशत के आसपास दुनिया की अर्थव्यवस्था जीडीपी उनके हाथ में है, पिछहत्तर प्रतिशत के आसपास ग्लोबल ट्रेड, सामान लाना ले जाना बेचना ये सब पिछहत्तर प्रतिशत दुनिया का इन बीस देशों के हाथ में है और साठ प्रतिशत के आसपास की जनसंख्या यहाँ पर है। तो आप बताइए, ये बीस देश तो दुनिया के सबसे ताकतवर देशों में आ गए। लेकिन अगर वसुधैव कुटुंबकम की बात की जाए, जो प्रधानमंत्री जी के अनुसार हमारी इस की टैगलाइन रही G20 प्रेसिडेंसी की, तो उनके मन में यही बात कौंध रही थी कि आज विश्व में कई तरीके के क्राइसिस है, कई जगहों पर युद्ध चल रहे हैं, लोगों के पास भोजन की सुरक्षा है, फ्यूल की असुरक्षा है, फर्टिलाइज़र की असुरक्षा है, स्वास्थ्य की, खास तौर पे पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन के बाद स्वास्थ्य की असुरक्षा है, दवा और ये सब चीज़ें चाहिए। तो इन सब चीज़ों से विश्व कैसे उभरेगा? और अगर हम सोचें कि मैं अपने देश को बचा के रख लूँ, बाकी सब गए भाड़ में, तो ऐसा नहीं संभव होता, क्योंकि सारी ग्लोबल सप्लाई चेन्स एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। तो दवा भी बनानी है तो उसका कुछ सामान कहीं और से आना होगा।
तो क्या बाकी सब देश भारत के साथ हैं इस मुद्दे पर?
जी, जी, तो ये मैं आपको ये ग्लोबल साउथ का विषय इसलिए समझाना चाह रही थी और आपके माध्यम से सबको बताना चाह रही थी कि खाली अफ्रीकन यूनियन की बात नहीं है। तो जिनके पास पैसा है वो पैसा कहाँ लगाएं कि उस पैसे का अधिक से अधिक उनको रिटर्न मिल सके, और जिन लोगों को पैसे की ज़रूरत है उनके यहाँ पे सही इस्तेमाल पैसे का हो सके। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, माइनिंग है, स्किलिंग है, ट्रेनिंग है, रिसोर्स मैनेजमेंट है। तो Africa के देश हो या ग्लोबल साउथ के अन्य देश हो, रिसोर्सेज तो इन्हीं देशों के पास हैं, चाहे वो मानव रिसोर्स हो, ह्यूमन रिसोर्स के रूप में देखें, या आप उसको नेचुरल रिसोर्स के मिनरल्स, मेटल्स ये सब देखें, तभी इन्हीं के पास है। तो उन दोनों का जब तक आप सही समन्वय बिठाकर प्रयोग नहीं करेंगे, और जिसमें माल मुद्रा पैसा ग्लोबल नॉर्थ के पास है, तो तीनों चीज़ों को इकट्ठा लाना होगा। और इसलिए प्रधानमंत्री जी ने अफ्रीकन यूनियन को ऑफिशियली मेंबर बनाया और साथ में ग्लोबल साउथ के जितने विषय थे उन सबको लगातार इन विषयों के साथ जोड़ते हुए हर जगह उस पर्सपेक्टिव को सामने रखा।